कि सबसे पहले इंफॉर्मेशन आपके पास आए, ना कि आपके कॉम्पिटिटर के पास जाए, क्योंकि उस समय पर लोगों को लगता है ये नया बिजनेस है, ये कर लूंगा तो इनकम आएगी। लोग इकोनॉमी के हिसाब से नहीं सोच पाते। आपकी 3 लाख रुपए सेल रह गई, मतलब आपकी सेल ड्रॉप हो गई। लेकिन जब बिजनेस लॉस में जाता है या बिजनेस में ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर नहीं कर पाते हैं, तब लगता है यार। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज का जो विषय है ना, how to grow business in recession, मंदी के समय में व्यापार को कैसे चलाएं, ये एक बहुत बड़ी समस्या है हर उस व्यक्ति के लिए जो अर्थव्यवस्था में मंदी का शिकार है। कहते हैं ना कि अर्थव्यवस्था जब बहुत तेजी से नीचे जाती है तो हम अपने व्यापार को ठीक से संभाल नहीं पाते, कहीं ना कहीं हम मंदी का शिकार हो जाते हैं। और आप जानते हैं कि पिछले कुछ वर्षों से, स्पेशली कोरोना काल के बाद से, व्यापार जो हैं वो धीरे-धीरे घटते जा रहे हैं, बंद होने की कगार पर आते जा रहे हैं। तो मंदी के समय पर बिजनेस कैसे करना है ये समझना बहुत जरूरी है। आइए मंदी में के समय में होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं। इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ड्रॉप डाउन पर आ जाती है, मतलब अर्थव्यवस्था नीचे आ जाती है। अर्थव्यवस्था में जो पैसे का फ्लो है वो रुक जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, मार्केट में डिमांड कम हो जाती है, लोगों के पास परचेजिंग पावर जो होती है ना घट जाती है। जब लो परचेजिंग पावर होती है तो लोग केवल और केवल उन चीज़ों पर पैसा खर्च करते हैं जो बहुत ज़रूरत की हैं, मतलब जिनके बिना रहा नहीं जा सकता। बहुत सारी चीज़ों की जो डिमांड है ना वो पोस्टपोन्ड कर देते हैं, चलो ये काम बाद में करेंगे क्योंकि अभी इकोनॉमी में Recession है। एक तरह से सारे के सारे लोग ना पैसे को दबा कर बैठ जाते हैं, कोई पैसा खर्च नहीं करता। जब खर्च नहीं करता तो मनी का रोटेशन नहीं होता, और जब मनी का रोटेशन नहीं होता तो समझ लीजिए कि अर्थव्यवस्था अभी मंदी में है। लेकिन अगर हम सही स्टेप्स अपनाएं तो आसानी से मंदी से उभर सकते हैं। और क्या प्रभाव होता है, लोगों की परचेजिंग पावर घटती है, मार्केट में डिमांड घटती है, जिसकी वजह से आपकी सेल कम हो जाती है। और लेकिन आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट है ना, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मैं एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। मान लीजिए आपकी सेल पहले 5 लाख रुपए महीने हुआ करती थी, अर्थव्यवस्था में मंदी आ गई, धीरे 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 आपकी सेल ड्रॉप होकर 3 लाख पर आ गई, पर आपका जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो एज इट इज रहा। मतलब आपका रेंट, आपकी स्टाफ सैलरी, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सारी चीज़ों में कोई परिवर्तन नहीं आया, जिसकी वजह से आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट जो एक समय पर आपको कम लगती थी कि यार इतने कम खर्चे में हम इतना बेहतरीन बिजनेस कर रहे हैं, वो आपको भारी लगने लग जाती है। आपको लगता है यार ये तो बहुत बड़ा बर्डन मेरे ऊपर है। किराया एक समय पर जब बिजनेस तेजी पर होता है ना तो लगता है कि यार कुछ भी नहीं है पूरी सेल का। लेकिन जब बिजनेस लॉस में जाता है या बिजनेस में ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर नहीं कर पाते हैं, तब लगता है यार किराया बहुत ज़्यादा है। और क्या होता है, लॉस इन बिजनेस, क्योंकि आपकी सेल जो है वो घट जाती है। सेल घटने के बावजूद भी <clears throat> आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो नहीं घटती है, जिसकी वजह से आपका बिजनेस में लॉस होना शुरू हो जाता है।
और जैसे ही बिजनेस में लॉस होता है ना, जितनी ज़्यादा वर्किंग कैपिटल आपके पास होती है उतने ज़्यादा लंबे समय तक आप सर्वाइव कर पाते हैं। लेकिन ज़्यादातर ये देखा गया है कि बहुत सारे लोगों के पास जो वर्किंग कैपिटल है ना, वो इतनी नहीं होती कि वो एक साल, दो साल, तीन साल तक उसका इस्तेमाल करके अपने बिजनेस को बचाए रखे। ऐसे में जो स्मॉल स्केल बिजनेस है, जिसके पास सबसे कम पूंजी है, वो सबसे पहले डूब जाता है। इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। इस बात को ध्यान से समझने से पहले मैं प्रकृति का एक मौसम आपको समझा देता हूं। आप सभी को पता है दो मौसम है, एक पतझड़ और एक बसंत। पतझड़ के समय पर क्या होता है, पत्तों के टूटने की गति नए पत्तों के आने की गति से ज्यादा होती है। मतलब पत्ते टूटते ज्यादा है और आते नए कम है। इसीलिए धीरे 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 पेड़ जो होते हैं वो खाली होते चले जाते हैं। पत्ते टूटते ज्यादा है और नए कम आते हैं, जिसकी वजह से सारे के सारे पेड़ खाली दिखाई देते हैं, है ना। इसी को हम कहते हैं पतझड़ आ गया है, क्योंकि पेड़ सूने हो जाते हैं। ठीक उस तरह से बसंत क्या होता है कि पत्तों के आने की जो गति है वो टूटने की गति से कम होती है। मतलब पत्ते, नए पत्ते ज्यादा आते हैं और पुराने पत्ते कम टूटते हैं, या पत्ते टूटते कम है और उगने की क्षमता ज्यादा होती है, जिसकी वजह से पेड़ हरे भरे दिखाई देते हैं। <clears throat> दोनों ही अवस्था में ना एक बात कॉमन है, ध्यान रखिए, पतझड़ के समय पर भी नए पत्ते उगते हैं लेकिन टूटते ज्यादा है, इसलिए पेड़ खाली हो जाता है। ऐसे ही बसंत के समय पर भी नए पत्ते बहुत ज्यादा उगते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ पत्ते टूटते हैं। इसका मतलब प्रकृति हमें ये बात बताती है, चाहे पतझड़ हो चाहे बसंत हो, बसंत में भी पत्ते टूट जाते हैं और चाहे पतझड़ हो, पतझड़ में भी नए पत्ते आते हैं। ध्यान रखिएगा गति किस चीज की ज्यादा है, इस पर निर्भर करेगा कि पेड़ हरा भरा होगा या सूखा होगा। ठीक उस तरह से अर्थव्यवस्था में भी जब बहुत ज्यादा स्लोप डाउन आता है, बिजनेस घाटे की ओर जाते हैं, Recession शुरू हो जाता है, ऐसी अवस्था में भी बहुत सारे बिजनेस बहुत बेहतर चल रहे होते हैं। चलो दूसरी बात करता हूं, मान लो अर्थव्यवस्था बहुत तेजी पर है, बहुत ज्यादा विकास हो रहा है, देश आगे बढ़ रहा है, लेकिन आपके पास सेल नहीं है ना, तो भी समझ लीजिए कि बसंत में आपके पत्ते झड़ना शुरू हो गए हैं। इसका मतलब अर्थव्यवस्था जब तेजी पर हो और आपके पास व्यवसाय ना हो, तब भी आप मंदी के शिकार हो जाते हैं। अर्थव्यवस्था कितनी भी डाउन आ रही हो लेकिन आपके पास सेल हो तो आप कभी भी मंदी के शिकार नहीं होते। होता क्या है, इकोनॉमी ड्रॉप डाउन हो जाती है। इससे बचने का उपाय क्या है? सबसे पहली बात इकोनॉमी की बात, यू कांट डू एनीथिंग. अगर अर्थव्यवस्था ही डाउन हो जाए तो अर्थव्यवस्था में आप कोई बदलाव नहीं कर सकते, क्योंकि आप कोई पॉलिसी मेकर नहीं है, आप देश को चलाने वाले लोगों में से नहीं है कि आप अर्थव्यवस्था को संभाल लेंगे, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। तो आप कर क्या सकते हैं? जैसे मौसम के समय पर आप मौसम में कुछ नहीं कर सकते, केवल आपको ये देखना है कि आपके पास नए पत्ते लाने की क्षमता है या नहीं। दूसरा क्या होता है, लो डिमांड हो जाती है। जब डिमांड लो होती है तो आपको क्या काम करना है, सर्च न्यू बायर्स, नए नए ग्राहक ढूंढना शुरू करें। अभी आप कहेंगे कि सर नए ग्राहक कहाँ से मिलेंगे? देखिए मैं इसको एक उदाहरण के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए आपके पास तीन ग्राहक हैं ए बी सी, जिनको आप मटेरियल सप्लाई देते हैं और पूरा का पूरा बिजनेस इन्हीं पर टिका हुआ है। एक लाख रुपए महीने का ऑर्डर आपको ए देता था, दो लाख रुपए महीने का ऑर्डर आपको बी देता था और दो लाख रुपए महीने का ऑर्डर ही आपको सी देता था, मतलब एवरेज आपके पास पांच लाख रुपए की सेल आती थी। तीन ही ग्राहक थे आपके पास, तीन ही कंपनी के साथ टाई अप था। मैंने कहा डिमांड कम हो गई, मतलब ए ने जो लाख रुपए का ऑर्डर देता था अब वो सिर्फ पचास हजार का दे रहा है। बी जो दो लाख का मेटेरियल खरीदता था वो मान लेते हैं अब एक लाख का ही खरीद रहा है। सी जो दो लाख का खरीदता था वो खाली डेढ़ लाख का ही मटेरियल खरीद रहा है। इसका मतलब अब आपकी सेल कितनी रह गई, डेढ़ और एक, ढाई और पचास, आपकी तीन लाख रुपए सेल रह गई, मतलब आपकी सेल ड्रॉप हो गई। ध्यान से समझ लीजिएगा, सेल घट गई इसीलिए आपको लगा कि मार्केट में डिमांड कम हो गई, लेकिन और ऐसे बहुत सारे ग्राहक होंगे, ए बी सी के बाद डी होगा, ई होगा, एफ होगा, जी होगा, एच होगा, ये भी तो कहीं ना कहीं से दो लाख का माल खरीदते होंगे, इनकी भी तो डिमांड घट के एक लाख रह गई होगी या पचास हजार रह गई होगी। हमें करना क्या है, सर्च न्यू बायर। हमें इन तीन ए बी सी के अलावा D E F G H अपने बायर बढ़ाने हैं। देखिए, एक ग्राहक ज्यादा सेल दे या थोड़ी थोड़ी सेल बहुत सारे ग्राहकों से आने लग जाए और ज्यादा <clears throat> नंबर ऑफ बायर आपके पास बढ़ जाए तो आपके ऊपर मंदी का कोई प्रभाव नहीं होगा। मतलब आप पांच लाख की सेल की जगह तीन लाख की सेल कर रहे हैं, पर आपने डी भी ढूंढ लिया, पचास हजार की डिमांड वो भी करता है जो दो लाख की किया करता था कभी, ई भी ढूंढ लिया, पचास हजार का मेटल वो भी ले रहा है, एफ भी ढूंढ लिया, वो भी पचास हजार का मेटल ले रहा है, जी भी ढूंढ लिया। आपने क्या किया, सेल नहीं बढ़ रही कोई बात नहीं, सेल घट रही है कोई बात नहीं, आपने नए बायर ढूंढना शुरू कर दिया। Try to find out new buyer. उसके लिए करना क्या है, India Mart, Trade India, Exporter India, या आपके पास जितनी पुरानी लीड्स आई हैं उन सबको लगातार फॉलो करो, उनको कैटलॉग भेजो, सैंपल भेजो, उनसे बातचीत करो, उनको डिस्काउंटेड प्राइस दो। नए बायर सर्च करेंगे तो धीरे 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 सेल कम होने के बावजूद भी आपके पास बायर बहुत सारे होंगे। जब बायर बहुत सारे होंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि छोटी छोटी सेल हुई है, लेकिन छोटी छोटी सेल नहीं, टोटल बड़ी सेल का वॉल्यूम जनरेट कर लिया। इसीलिए try to find out new buyer. उसका तरीका क्या, India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba, business meet, business seminar, exhibition participation, इतने सारे पैरामीटर खोल दो कि हम हर जगह से नई नई सेल लेकर आए, है ना, tie up with business organisation, ये सब कुछ करो ताकि आपकी डिमांड चाहे कम पैमाने पर ही सही पर बढ़ती चली जाए। लो परचेजिंग पावर, लोगों की परचेजिंग पावर घट जाती है। जब लोगों की परचेजिंग पावर घटती है तो वो मटेरियल कम खरीदते हैं, या वो चाहते हैं कि जब खरीदेंगे जब हमें कोई सस्ता रेट मिल जाए। तो आपको क्या करना है, आप ये देखिए आपके प्रोडक्ट में कितना आप एडिशनल डिस्काउंट दे सकते हैं। अभी तक आप बहुत अच्छे से व्यापार कर रहे थे, एक प्रोडक्ट था उसमें बीस परसेंट मार्जिन था, क्या पाँच परसेंट मार्जिन अपना कम करने के लिए तैयार हैं? और मंदी के समय में आप ही क्या, बहुत सारे लोग तैयार हो जाएंगे। इसीलिए आपको क्या करना है, एडिशनल आप क्या कर सकते हैं, जैसे एडिशनल डिस्काउंट दो, ऑफर्स निकालो, स्कीम्स निकालो। जैसे आप देखो ब्लैक फ्राइडे स्कीम आ जाती है, न्यू ईयर स्कीम आ जाती है, वैलेंटाइन डे स्कीम आ जाती है। ऐसी स्कीम्स निकाल कर आप ज़्यादा सेल करने का प्रयास करो, चाहे कम कम अमाउंट में इसे सेल का वॉल्यूम बढ़ना चाहिए। उसके बाद अगर आपकी सेल लो हो रही है तो आपको क्या करना है, start marketing to grab new customers. नए कस्टमर्स तक अपनी जानकारी पहुंचाने के लिए मार्केटिंग शुरू करें। आप कहेंगे पहले ही सेल कम है तो हमारा ऑपरेटिंग कॉस्ट ज़्यादा है, तो उसके लिए ऑपरेटिंग कॉस्ट कैसे घटाना है वो बताता हूँ। थोड़ा सा बजट मार्केटिंग में शिफ्ट करो। अगर आपने अभी तक मार्केटिंग नहीं की है तो ऑफलाइन और ऑनलाइन धीरे धीरे अपने एरिया में अपने बिजनेस को, अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विसेज को प्रमोट करना शुरू करो। Improve follow up strategy. दोस्तों जब काम बहुत तेजी पर होता है ना तो आई हुई लीड्स में हम केवल उनसे बात करते हैं जो हमसे मटेरियल लेते हैं, लेकिन जब काम बहुत मंदा हो जाता है ना तो हम ढूंढ ढूंढ कर लीड्स निकालते हैं। यार ये लीड आई थी, इस दिन कॉल आई थी, इस दिन मेल आया था, इस दिन किसी का रिस्पॉन्स आया था। उन सबसे फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को इंप्रूव करो। जितना बेहतर फॉलोअप करेंगे ना उतना ज़्यादा कन्वर्जन, चाहे थोड़े ही अमाउंट का सही, जो आदमी 2 लाख का माल खरीदता था उसकी डिमांड भी कम हो गई, पर वो 50 पे रह गई, पर वो जुड़ आपसे गया। जरूरत क्या है, नए नए लोगों को जोड़ने की। राइट फॉलोअप स्ट्रेटेजी से आप ज़्यादा लोगों तक अपना कम्युनिकेशन करके उन तक पहुंच सकते हैं और उनको अपनी कंपनी में जोड़ सकते हैं। हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है। अब हमें करना क्या है, हमें ये पता ही है अर्थव्यवस्था मंदी में, तो जो आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट है इसको कंट्रोल करो। अब कंट्रोल कैसे करेंगे, आप ये देखो कौन कौन से अतिरिक्त खर्चे हैं जिन पर आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल, एक ऑफिस ने सिर्फ अपने एसी का जो ऑन ऑफ स्विच है वो केवल एक घंटे पहले ऑफ करना शुरू कर दिया। उस ऑफिस में 10 एसी लगे हुए थे और एक एसी एक घंटे में 10 यूनिट लेता था। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, कुछ लोग कहेंगे 3 लेता है, 1 लेता है, 2 लेता है, वो अलग बात है। 10 यूनिट लेता था और 10 एसी का मतलब है 100 यूनिट। तो केवल एक घंटे एसी कम चलाने से उन्होंने अपने 100 यूनिट की कॉस्ट को बचा लिया। और कॉमर्शियल में 100 यूनिट की जो कॉस्ट होती है वो ऑन ऑन एवरेज 12 से 15 रुपये होती है। तो 1500 रुपये पर डे उन्होंने केवल एसी कंजम्पशन के बचा लिए। 1500 रुपये से अगर आप देखेंगे तो लगभग 45,000 का खर्चा केवल एसी कंजम्पशन से बचा लिया। ये एक उदाहरण है। आप जब बिजनेस में मंदी पर होते हैं ना तो आपको ये देखना चाहिए कि कैसे कैसे मैं बिजनेस को कंट्रोल कर सकता हूँ, कौन कौन से ऐसे खर्चे हैं जिन्हें घटाया जा सकता है, कौन कौन से ऐसे खर्चे जिन्हें हटाया जा सकता है। तो वो सारा आप कंट्रोल जब करेंगे तो आसानी से आप अपनी कॉस्ट को कम कर पाएंगे। ऑपरेटिंग कॉस्ट कम होगी तो कहीं ना कहीं बर्डन बिजनेस का कम हो जाएगा और आप मार्केटिंग में वो पैसा लगा पाएंगे। उसके बाद आस्क फॉर मोर प्रोडक्टिविटी। अपने ही एम्प्लॉयज से उनसे बोलो भैया इस समय Recession है, आपकी सैलरी देना हमारे लिए भारी पड़ रहा है, आपकी जॉब चली जाए, इससे अच्छा है अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाओ। और पूरे विश्वास से एक बात कहता हूं, अगर आप ठीक तरीके से मैसेज अपनी टीम को कन्वे करते हैं कि भाई improve your productivity so that we can generate good business, तो आपकी टीम भी पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाएगी, कंफर्ट जोन से बाहर आएगी। बशर्ते ये बात आप अपनी टीम के साथ जरूर शेयर करें और लीडरशिप क्वालिटी के साथ शेयर करें कि हम मिलकर इस पूरे बिजनेस को बेहतर तरीके से चलाएंगे, लॉस से बिजनेस को उभार कर आगे लेकर आगे लेकर आएंगे और एक अच्छी पॉसिबिलिटी के साथ बिजनेस को ग्रो करेंगे। उसके बाद लॉस इन बिजनेस आपका धीरे धीरे कवर होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना ब्रेक इवन पॉइंट तक पहुंचना है। और ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब क्या है, जितना आपका मंथली ऑपरेटिंग खर्चा है उस खर्चे को मीटअप करना है। पहले जल्दी से इतनी सेल तो ग्रैब करनी है कि आपका खर्चा पूरा हो जाए, और जब खर्चा पूरा हो जाएगा ना तो आपके माइंड पे एक रिलैक्सेशन होगा, कोई प्रेशर नहीं होगा। और बिना प्रेशर के जब आप काम करेंगे तो आप नए आइडियाज पर काम करेंगे कि कैसे इस ब्रेक इवन वाले बिजनेस को no profit no loss, no profit no loss के बिजनेस को प्रॉफिट पर लाया जाए। उसके लिए जरूरत है इन सभी स्टेप्स पर एक साथ काम करने की। जब आप इन सभी स्टेप्स पर एक साथ काम करेंगे तो आसानी से आप अपने बिजनेस को Recession से बचा पाएंगे और ठीक तरीके से बिजनेस में ग्रो कर पाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मंदी के समय पर ना लोग अपने बिजनेस से परेशान हो जाते हैं या लॉस की वजह से उनको लगता है कि अब ये बिजनेस आगे चलने वाला नहीं है। ऐसी अवस्था में लोग बिजनेस की नई अपॉर्चुनिटीज को सर्च करते हैं। आप भी देखो, अगर मान लीजिए आप अपने बिजनेस में बहुत बिजी हैं तो क्या आपके पास कोई नए बिजनेस का ऑफर लेकर आएगा, आप सुनेंगे? नहीं सुनेंगे। आप पहले ही बहुत बिजी हैं, बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। मंदी के समय में लोग नई बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज को सर्च करते हैं। इसीलिए दुनिया की सफलतम बड़ी-बड़ी कंपनीज मंदी के समय पर अपने सबसे ज़्यादा डीलर्स, सबसे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर, सबसे ज़्यादा नए फ्रेंचाइजी बनाते हैं, क्योंकि उस समय पर लोगों को लगता है ये नया बिजनेस है, ये कर लूंगा तो इनकम आएगी। लोग इकोनॉमी के हिसाब से नहीं सोच पाते, लोग केवल बिजनेस के पैमाने के आधार पर सोच पाते हैं। तो मंदी के समय पर कंपनीज के पास अपॉर्चुनिटी होती है नए लोगों को बिजनेस में जोड़कर बिजनेस का एक्सपेंशन करने की। अगर आप बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए फ्रेंचाइजी सेगमेंट को समझना चाहते हैं तो इसी चैनल पर पूरी series how to grow your business by franchisee model मैं आप लोगों के लिए डेवलप कर रहा हूं। मेरा रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सबसे पहले इंफॉर्मेशन आपके पास आए, ना कि आपके कॉम्पिटिटर के पास जाए। इसीलिए इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। कोई भी प्रश्न आपके मन में है तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।